Hello students and welcome to another lecture of law with ali. आज के Lecture में हम Equitable Remedies पढ़ेंगे। पिछले चैप्टर में मैंने आपको कॉमन लॉ Remedies बताई थी। मैंने आपको बताया था कि ये लास्ट यूनिट है Contract law का, और ये एक बात मैं आपको बता दूं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट है, ठीक है। तो आप you can not take this unit for granted. Remedies में क्वेश्चन आपको आता ही आता है, और uh, अक्सर सेक्शन ए में जब वो सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन पूछते हैं तो उसमें भी वो आपसे पूछ लेते हैं कि इसकी पर्टिकुलर सिनेरियो की Remedies क्या होगी। तो प्लीज़ इस चैप्टर को, इस यूनिट को, कॉमन लॉ Remedies और इक्विटेबल दोनों को आपने फॉर ग्रांटेड नहीं लेना। ये one of the most important units हैं Contract law P3 के अंदर। Equitable Remedies होती क्या है? Equitable Remedies तब ग्रांट की जाती हैं जब कॉमन लॉ Remedies जो होती हैं ना वो इनसफिशेंट हो, ठीक है, मतलब कि उनसे जो है वो जस्टिस नहीं सर्व हो रही। अगर मैं सिंपल देसी ज़ुबान में आपको समझाऊं तो मैं ये कहूँगा कि हर चीज़ का हल पैसे नहीं होते, ये आपको भी पता है, ठीक है, कि ज़रूरी नहीं है कि फॉर एवरीथिंग मनी उसको कंपनसेट कर दे। बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसके आपको पैसे नहीं चाहिए होते, आपको दूसरी जो है उसके सोल्यूशन चाहिए होती है, दूसरे हल चाहिए होते हैं। तो ये हैं वो दूसरे हल जिनके हम बात करेंगे आज। पर्पस सबसे पहले देख लेते हैं, पर्पस क्या है Equitable Remedies का। Equitable Remedies का पर्पस जो है ये तब अवॉर्ड की जाती हैं जब कॉमन लॉ Remedies जो है, डैमेजेस जो है, मतलब कॉमन लॉ रेमेडी एक ही है ना, डैमेजेस एक्चुअली उसी की टाइप से आगे। तो डैमेजेस एक इनएडिक्वेट अवार्ड हो और वो जस्टिस सर्व ना कर रहा हो तो कॉमन लॉ जो इक्विटी, जो कॉमन लॉ की Remedies है वो नहीं दी जाती, Equitable Remedies दी जाती हैं। Equitable Remedies फॉर एग्जांपल तब दे दी जाती हैं, इसके जो तीन पॉइंट्स हैं वो ये भी हैं कि पहला पॉइंट है कि जो आइटम है uh, वो इतनी यूनिक है जिसके बारे में वो केस है कि उसको पैसों से आप कंपेयर नहीं कर सकते या कंपनसेशन उसकी पॉसिबल नहीं है, पहला पॉइंट, ठीक हो गया। और उसका अल्टरनेटिव आप कह लो कि पैसे नहीं हो सकते। दूसरा पॉइंट वो है कि डिफेंडेंट पे नहीं कर सकता। अगर डिफेंडेंट पे नहीं कर सकता तो ऑब्वियसली फिर damages is not an adequate remedy, फिर हमें कुछ और हल निकालना होगा इसका। और थर्ड पॉइंट है कि जो क्लेमेंट का बिजनेस है वो हार्म हो रहा है किसी ना किसी तरीके से, मतलब मसला ये हो रहा है कि जो क्लेमेंट का बिजनेस है वो हार्म हो रहा है, तो उस बिजनेस मतलब पैसे देने पे, कंपनसेशन देने पे वो बिजनेस की जो, जो बिजनेस हार्म हो रहा है ना उसका मेरे को फ़ायदा नहीं है, उसका नुकसान ही है। सबसे पहले देख लेते हैं अब इसकी टाइप्स क्या क्या होती हैं। जो सबसे पहली टाइप है वो है स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस नाम से ही जाहिर है, स्पेसिफिक टास्क की परफॉर्मेंस करना, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। ये एक ऐसा ऑर्डर है, एक ऐसी रेमेडी है जिसमें कोर्ट फोर्स करता है ऑफेंडिंग पार्टी को जो ब्रीच में होती है कि वो जो उनका पार्ट है कॉन्ट्रैक्ट का वो उसको करें, ठीक है, उसको परफॉर्म करें, ठीक हो गया। मतलब Equitable Remedy ये तब दी जाती है जब एक पार्टी अपना part of the contract perform नहीं कर रही होती तो कोर्ट उसे कहता है कि भाई तुम अपना part of the performance perform करो, ठीक हो गया। अब जो आ, मैं आपको एक बात मैंने आपको लास्ट Lecture में बताई थी, अगर लास्ट Lecture आपने नहीं देखा तो आ, वो उसमें मैंने आपको बताया था कि जो Equitable Remedies होती है ना ये कोर्ट की डिस्क्रेशन पे होती हैं।
Equitable Remedies court देने की बाउंड नहीं है। जो ज़्यादातर कोर्ट प्रेफर करती है वो कॉमन लॉ रेमेडी ही करती है, डैमेजेस। ये वाली रेमेडी बाइंडिंग नहीं है कोर्ट पे, वो डिस्क्रेशन है। अच्छा, अब सवाल ये उठता है कि कब कब जो है कोर्ट अपनी डिस्क्रेशन जो है वो यूज़ करती है और कब कब अपनी डिस्क्रेशन ये वाली यूज़ कोर्ट नहीं करती। That's the question now. अब स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के हिसाब से हम देख लेते हैं कि सबसे पहली बात ये कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस, ये ये की प्रिंसिपल्स मैं आपको बता रहा हूँ जिन पे बेस करती है कोर्ट की डिस्क्रेशन के स्पेसिफिक परफॉर्मेंस देनी है या डैमेजेस देने हैं। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस पहली बात, पहला पॉइंट ये है कि ये तब ग्रांट नहीं की जाएगी जब डैमेजेस एडिक्वेट हो, जब कोर्ट को लगे कि नहीं डैमेजेस जो है वो ठीक है, मतलब फाइन डैमेजेस दे देंगे तो काम हो जाएगा, तो फिर डैमेजेस ही मिलेंगे, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी, ठीक हो गया। अनलेस के जो सब्जेक्ट मैटर है कॉन्ट्रैक्ट का वो बहुत यूनिक हो और पॉसिबल ना हो उसको कहीं और से एक्वायर करना, तो फिर उसको स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में आ सकते हैं वो। सेकंड जो पॉइंट है हमारा वो है कि जो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस है वो तब भी नहीं ग्रांट करती कोर्ट अगर कांस्टेंट सुपरविजन कोर्ट की ज़रूरी ज़रूरी हो उसके ऊपर, मतलब कि कोर्ट को कॉन्स्टेंटली सुपरवाइज करने की ज़रूरत है उसको पॉसिबल करने के लिए, तो कोर्ट्स के पास इतना टाइम तो नहीं होता कि वो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का ऑर्डर भी दें फिर उसको जाके सुपरवाइज भी करें कि वो काम हो रहा है कि नहीं हो रहा, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक हो गया। उससे अगला पॉइंट है कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस जनरली तब भी अवेलेबल नहीं होती अगर एम्प्लॉयमेंट का कॉन्ट्रैक्ट हो। मतलब ये बड़ी सीधी सीधी बात है, अक्सर स्टूडेंट्स को ये बड़ी कंफ्यूजिंग सी बात लगती है कि ये क्या बात हुई, एम्प्लॉयमेंट का कॉन्ट्रैक्ट क्या मतलब। इसका मतलब ये है कि आप कभी भी किसी से ज़बरदस्ती एम्प्लॉयमेंट नहीं करवा सकते, मतलब आप किसी के खिलाफ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का ऑर्डर नहीं ले सकते कि तुम ये फलानी टास्क परफॉर्म करो ज़बरदस्ती, ये स्लेवरी में आ जाता है, इट्स अगेंस्ट ह्यूमन राइट्स। मतलब आप मुझसे डैमेजेस ले लें, अगर मैं एम्प्लॉई था, मैंने वो छोड़ दिया काम, काम मैं नहीं कर रहा, और तो आप मेरे से जो आपका नुकसान हुआ वो पैसे ले लें, आप मुझे ज़बरदस्ती कोर्ट के थ्रू मुझसे काम नहीं करवा सकते वो, क्योंकि ऑब्वियसली स्लेवरी तो है नहीं। उससे अगला जो हमारा पॉइंट है वो है delay defeats equity. Delay defeats equity का मतलब है कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस तब भी अवेलेबल नहीं होती नॉर्मली अगर क्लेमेंट बहुत देर लगा दे क्लेम लाने में, ठीक हो गया। अगला जो उसका पॉइंट है वो ये है कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस जो है वो subject to the principle of mutuality होती है। इसका मतलब ये होता है कि अगर एक पार्टी को स्पेसिफिक परफॉर्मेंस अवेलेबल है तो दूसरी पार्टी को भी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस अवेलेबल होती है। It's always equal like mutual level पे ये अवेलेबल होती है। ये नहीं कि एक पार्टी ने सीख की स्पेसिफिक परफॉर्मेंस तो उन्हें मिल गई, जब दूसरी पार्टी ने करने की कोशिश की तो उनको नहीं मिली, ऐसे नहीं हो सकता। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस तब भी अवेलेबल नहीं होती है। इसका सिक्स्थ एंड लास्ट पॉइंट है कि जहाँ पे क्लेमेंट एक्शन जो हो वो इनएक्विटेबल हो, मतलब वही आपका जो मैक्सिम है कॉन्ट्रैक्ट उसका इक्विटी का, सॉरी, कि he who comes to equity must come with clean hands, मतलब कि आप नेक नियति से जो है अच्छी नीयत से अगर इक्विटी की हेल्प लेना चाहेंगे तो इक्विटी आपकी हेल्प करेगी, वरना इक्विटी आपकी हेल्प नहीं करेगी। इसमें डीएनसी बिल्डर्स वर्सेस रीस का केस आप दोबारा भी यूज़ कर सकते हैं। Ryan Ryan versus Mutual Tontine Westminster Chamber Association जो है, जिसको आप Ryan's versus Westminster Chamber और एसोसिएशन भी लिख सकते हैं। इसमें एक टेनेंसी एग्रीमेंट था, एक फ्लैट को रेंट पे लिया गया था अपार्टमेंट ब्लॉक के अंदर, और लैंडलॉर्ड ने ऑब्लाइज किया था कि वो एक हॉल पोर्टर जो है वो देगा, प्रोवाइड करेगा। ठीक हो गया, जो जो कॉमन एरियाज की टेक केयर करेगा। जो पर्सन था employed failed to do the work properly, तो order for specific performance failed as the court could not expected to supervise the work. अब उसका ये फेल इसलिए जो सुपरविजन वाली मैंने आपको बात बताई थी उसका केस है कि अब वो अपना काम नहीं कर रहा था ठीक से पोर्टर, ठीक है, तो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस इसलिए फेल हो गया क्लेम क्योंकि अब कोर्ट सुपरवाइज, अब कोर्ट तो नहीं ना जाके वो देखेगी कि काम ठीक से हो रहा है कि नहीं हो रहा, कोर्ट का काम तो नहीं है ये, तो कोर्ट ने अच्छा। उसके बाद फ्लाइट वर्सेस बोलैंड के केस है जिसमें person seeking the remedy was a minor, ठीक है, the court would not award specific performance as the other party could not have been succeeded in obtaining the same remedy. वो ये बात है कि ये म्यूचुअल लेवल पे होती है, अगर एक पार्टी को अवेलेबल हो तो दूसरी पार्टी को भी अवेलेबल होनी चाहिए। फ्लाइट वर्सेस बोलैंड में चूंकि रेमेडी माइनर सीक कर रहा था तो वो इसलिए फेल होगी क्योंकि माइनर के अगेंस्ट आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस की रेमेडी दूसरी पार्टी को अवेलेबल नहीं थी, तो फिर इनको भी अवेलेबल नहीं हुई। उसके बाद जो वेबस्टर वर्सेस सीसिल का केस है उसमें क्लेमेंट जो है was trying to enforce a contract for land that he knew included in an inaccurate statement as to the price, ठीक हो गया, and there was evidence to show what the price should have been. His action failed and the contract was ratified to reflect the actual price agreed. ये वही बात है सिंपल वर्ड्स के अंदर कि एक प्राइस ठीक से नहीं लिखी हुई थी स्टेटमेंट के अंदर, प्राइस और थी स्टेटमेंट के अंदर, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर और थी, तो वो स्टेटमेंट ठीक कराने के लिए specific performance is not the right remedy. उसकी जो राइट रेमेडी है that is ratification, जिससे कॉन्ट्रैक्ट को ठीक किया जाता है। ये भी एक इक्विटेबल रेमेडी ही है रेटिफिकेशन, ठीक हो गया। तो इससे हमें साफ जाहिर होता है कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस एवी नहीं मिल जाती, मतलब जजेस शॉपर में डाल के नहीं फिर रहे होते कि ये लो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ले लो जिस जिसको चाहिए। ये जो इक्विटेबल रेमेडीज होती हैं ये बड़ी मुश्किल से मिलती हैं, ज़्यादातर कोर्ट्स में वो कॉमन लॉ रेमेडीज़ की तरफ ही जाते हैं। अब हमारी सेकंड टाइप ऑफ जो इक्विटेबल रेमेडी है वो स्पेसिफिक रेस्टिट्यूशन है। स्पेसिफिक रेस्टिट्यूशन का मतलब होता है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच हो जाए तो स्पेसिफिक रेस्टिट्यूशन का मतलब होता है simply repayment of the claimant of any money or other benefits that they have passed to the defendant in advance of the breach of contract. बहुत सिंपल सी बात है कि अगर आपने एडवांस में कोई पैसे दिए हुए थे और वो जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ब्रीच हो गया, तो वो ब्रीच होने के बाद वो जितने आपके पैसे हैं या उनसे कोई बेनिफिट भी हुआ है अगर कोई, तो वो सारे के सारे आपको वापस मिल जाएंगे। Contract law के अंदर जो रेस्टिट्यूशन है इसका सारे का सारा मामला कंसिडरेशन के साथ है। कंसिडरेशन का चैप्टर अगर आपने Lecture नहीं पढ़ा तो कंसिडर consideration का Lecture मैं अपलोड कर चुका हूँ, आप वो जाके देखें, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो भी। तो कंसिडरेशन जो है ये ऑब्वियसली जब जो को जो Contract law में लेन देन होती है वो होती ही कंसिडरेशन है, तो कंसिडरेशन का जो मामला है वो आपको आपकी वापस मिल जाएगी। रेस्टिट्यूशन जो है sometimes is used to prevent the unjust benefit to one party. जारी बात है कि रेस्टिट्यूशन की वजह से जो एक पार्टी को अनजस्ट बेनिफिट हो जाए उसको ये रोकते हैं, तो वो जितना भी बेनिफिट अनजस्ट हुआ होता है वो वापस हो जाता है। अब आपको कि यार डैमेजेस भी तो यही चीज़ ही है, ये भी कंपनसेशन ही है और डैमेजेस भी तो कंपनसेशन ही है, ये क्या मतलब ये घूम रही है बात अब बहुत ज़्यादा। स्पेसिफिक रेस्टिट्यूशन और डैमेजेस में क्या फ़र्क है? स्पेसिफिक रेस्टिट्यूशन और डैमेजेस में ये फ़र्क है, डैमेजेस का मतलब होता है एक इंसान को कंपनसेट करवाना जो उसका नुकसान हुआ है वो। On the other hand specific restitution का ये मतलब होता है कि अगर एक पार्टी ने दूसरी पार्टी से आ, मतलब एक अनजस्ट बेनिफिट हासिल कर लिया और बदले में कुछ नहीं दिया तो वो बेनिफिट वापस होना, ठीक है। तो ये डिफरेंस है थोड़ा सा इन दोनों में। फॉर एग्जांपल इसके अंदर ये पॉइंट भी आ सकता है कि अगर आपने कोई इलीगल काम करके या कोई ऐसा काम करके जो आपका नहीं बनता था या आप नहीं कर सकते थे उसको उससे आपने कोई बेनिफिट ले लिया तो वो बेनिफिट जो है वो भी आपको नहीं मिल सकता। अटॉर्नी जनरल वर्सेस ब्लेक में यही हुआ था कि एक बंदे ने स्पाई ने एक स्पाई ने एक ऑटोबायोग्राफी लिखी थी जिस जो जिस पे उसको 150,000 पाउंड्स पे पेमेंट होनी थी 2001 में, ठीक है, और ये ही was paid in advances as well. तो वो जो बुक थी उसके अंदर कुछ ऐसी बातें लिखी हुई थी जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट 1989 के ख़िलाफ़ थी, ठीक है, और जो अटॉर्नी जनरल था उसने उसको आ, उसके ऊपर केस कर दिया ताकि उसको प्रिवेंट किया जा सके from taking the money he already owed, ठीक है। कोर्ट ने ये इंजंक्शन अलाउ की but also consider the situation with regards to damages, ठीक है। अब अटॉर्नी जनरल जो है उसको वो शो नहीं कर सका कि उसको कोई लॉसेज भी हुए हैं, गवर्नमेंट को कोई लॉसेज हुए हैं, इसलिए जो डैमेजेस होने थे वो तो बहुत नॉमिनल होने थे क्योंकि लॉस तो कुछ हुआ नहीं है, तो कंपनसेट क्या होना था। हाउएवर कोर्ट ने ये कोर्ट ये नहीं चाहता था कि जो डिफेंडेंट है ना वो प्रॉफिट करे किसी ऐसे काम से जो इलीगल हो, क्योंकि वो ही was in breach of the official secrets act. तो इसलिए उन्होंने कहा कि रेस्टिट्यूशन कुड बी यूज्ड क्योंकि ये एक एक्सेप्शनल केस है और द डिफेंडेंट जो है वो ही did not provide full service through his breaching of the act, तो and made a profit through doing what he had expressly been prohibited from doing, कि जो उसको करना मना था उसने वो फिर भी किया और वो करने के बाद उसने उससे पैसे भी कमाए तो वो पैसे उससे ले लिए जाएंगे। अच्छा, अगली जो हमारी टाइप है इक्विटेबल रेमेडी की वो है रिसीजन। रिसीजन एक बहुत छोटी सी बात है। रिसीजन का मतलब ये होता है कि कॉन्ट्रैक्ट चला ही नहीं, बड़ी सिंपल सी बात है, किसी का कोई नुकसान नहीं हुआ, किसी ने कुछ परफॉर्म नहीं किया, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट जो है वो सेट असाइड हो गया अपने सारे पर्पसेस के साथ, ख़त्म हो गया, तो वो फिर रिसीजन रिसीजन हो जाती है उस कॉन्ट्रैक्ट की, उसमें कोई किसी से कोई डैमेजेस क्लेम नहीं कर सकता। आगे चलते हैं, आगे जाके आती है इंजंक्शन। ये अगली टाइप है इक्विटेबल रेमेडी की। इंजंक्शन जो होती है वो दो तरह की होती हैं, एक प्रोहिबिटरी होती है और एक मैंडेटरी होती है, ठीक है। प्रोहिबिटरी इंजंक्शन का मतलब होता है कि आपको कुछ करने से रोकना, और मैंडेटरी इंजंक्शन का मतलब होता है आपको कुछ करने का कहना। अब आप कहोगे कि सर यहाँ तो कन्फ्यूजन आ गई फिर से, मतलब अब आपने ऊपर बताया कि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट प्ले करना, और मैंडेटरी इंजंक्शन का भी मतलब होता है कुछ करना। तो अब ये मैंडेटरी इंजंक्शन में और ये स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में क्या फ़र्क है? ये भी दोनों सेम बातें हैं। तो नहीं, ये सेम बातें नहीं है। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में आपको वो करने का कहा जाता है जो कॉन्ट्रैक्चुअल ड्यूटी थी आपकी। मैंडेटरी इंजंक्शन की एग्जांपल ऐसे ले लें आप कि for example England and Wales के अंदर प्लानिंग परमिशन के बगैर आप घर नहीं बना सकते। फॉर एग्जांपल आपने प्लानिंग परमिशन ली नहीं और आपने घर बिल्ड कर लिया। अब सिंस प्लानिंग परमिशन आपके पास नहीं है तो आपको मैंडेटरी इंजंक्शन दी जाएगी कि इस घर को गिराओ, इसको तोड़ो, क्योंकि तुम अलाउड नहीं था तुम्हें ये घर बनाना। तो इसको कहते हैं मैंडेटरी इंजंक्शन। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में ऐसा नहीं होता। स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में होता है कि आपका उस बंदे ने अपना काम कर लिया है जो कॉन्ट्रैक्ट में करना था, आपने करना है, आप करें। फॉर एग्जाम्पल उस बंदे ने पैसे दे दिए हैं, अब आप उसको चीज़ दे दें, ये होती है स्पेसिफिक परफॉर्मेंस। मैंडेटरी इंजंक्शन ये दूसरी तरह की चीज़ होती है कि अगर आप नहीं कुछ थी चीज़ अलाउ नहीं थे आपको कुछ करना, तो आपको वो चीज़ ख़त्म करनी पड़ती है। टू do something का मतलब इसमें ये होता है। ठीक हो गया। अच्छा, अब उसके बाद आ, अच्छा, अब एक तरफ तो आ, आपके पास ये इंजंक्शन की दो टाइप्स है ना, एक मैंडेटरी इंजंक्शन है जिसमें कहा जाता है कि कुछ करो, और एक प्रोहिबिटरी इंजंक्शन है जिसमें कुछ करने से रोका जाता है। ये भी देखा जाता है कि ये इंजंक्शन मिल कब रही है। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर ये रेमेडी मिल रही है एज अ फाइनल रेमेडी, मतलब केस डिसाइड हो गया और अब ये एज अ फाइनल रेमेडी मिल रही है, तो वो फाइनल रेमेडी जो है वो फिर फाइनल जो है वो इंजंक्शन होगी। मैंडेटरी इंजंक्शन मिल जाए, prohibitory, that will be a final decision, a final remedy. लेकिन अगर ये दरमियान में मिल रही है कहीं, मतलब कि जब तक जनाब केस हमारा डिसाइड नहीं हो जाता तब तक आप ये काम ना करें या ये तब तक ये करें, what ever it is, तो ये अगर ये इंटरिम मिल रही है तो फिर उसको इंटरिम इंजंक्शन बोलेंगे, इंटरिम प्रोहिबिटरी इंजंक्शन या इंटरिम मैंडेटरी इंजंक्शन। ठीक हो गया। और Contract law के अंदर इंजंक्शन जो है वो बहुत कम ही होता है कि वो मैंडेटरी हो, मेनली जो है क्योंकि वो ज़्यादातर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में चला जाता है काम, तो ज़्यादातर जो है प्रोहिबिटरी इंजंक्शन ही होती हैं। अब फाइनली इसकी लिमिटेशंस देख लेते हैं कि इक्विटेबल रेमेडी अवॉर्ड करने की लिमिटेशंस क्या हैं। आ, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मेजॉरिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट और टॉर्ट के जो एक्शंस होते हैं वो बेसिक लिमिटेशन उनके ऊपर लगी होती है लिमिटेशन एक्ट 1980 के तहत कि सिक्स इयर्स के अंदर अंदर आपने केस करना होता है, आपने उससे लेट नहीं करना। अगर आप उससे लेट करेंगे तो आपका केस एक्शन जो है आपका फेल हो जाता है। ठीक हो गया। अच्छा, और इस जो ये वाली जो लिमिटेशन है इसकी जो रीजंस हैं वो टू फोल्ड हैं, दो इसके मेन पॉइंट्स हैं। पहली बात ये कि अगर वैलिड केस है ना तो क्लेमेंट को के ऊपर ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो फ़ौरन केस करेगा, एज सून एज पॉसिबल वो एविडेंस गैदर करेगा और केस कर देगा। ठीक है, और फ़ौरन केस करने का फ़ायदा ये होता है कि एविडेंस अवेलेबल रहता है। आप जितनी देर लगाते हैं उतने ही एविडेंस ख़त्म हो जाता है, लो, जो लोग होते हैं वो कोई कहीं चला जाता है, कोई मार वगैरह जाता है, तो इस तरह हो जाता है, डॉक्यूमेंट्स गुम जाते हैं।
सेकंड पॉइंट ये है कि इस डिफेंडेंट के लिए भी फेयर है कि जितनी जल्दी हो सके उसके ऊपर क्ले, जो क्लेम है वो डाल दिया जाए। वो इसलिए भी क्योंकि डिफेंडेंट जो है वो सफ़र कर सकता है not knowing the certainty of their budget. ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल अभी ताज़ा ताज़ा काम है ना तो डिफेंडेंट को ये आइडिया होता है कि हाँ ठीक है मुझे डैमेजेस देने पड़ सकते हैं, ये मसला हुआ हुआ है, मेरे पे केस हो गया, तो ठीक है वो अपना बजट एलोकेट कर लेता है। लेकिन अगर एकदम से आउट ऑफ द ब्लू कितने सालों बाद उस पर केस हो जाएगा तो उसको बजट की एलोकेशन का मसला हो जाता है। ठीक है, और जो पॉसिबल कॉस्ट होती है सक्सेसफुल एक्शन की अगेंस्ट देम, उसका भी जो कॉस्ट है वो उसका, तो ज़ाहिर बात है लॉ चूँकि जस्टिस के बेस पे काम करता है तो दोनों पार्टीज़ के लिए जो है ना फेयर एंड स्क्वायर गेम होनी चाहिए। ठीक हो गया। अच्छा, और एक और वैसे इक्विटेबल इक्विटी की जो एक मैगजीन भी है बड़ा मशहूर, जिसमें कहा जाता है डिले डिफीट्स इक्विटी। तो ऑब्वियसली जो क्लेमेंट है जो बहुत ज़्यादा देर करता है क्लेम लाने में, उसको प्रिवेंट कर दिया जाता है फ्रॉम सक्सीडिंग, वो ऑब्वियसली वो उसका केस ही बहुत वीक हो जाता है। अब इसकी वैल्यूएशन देख लेते हैं। वैल्यूएशन का यही है कि मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है, बहुत दफ़ा बता दिया हुआ है कि डैमेजेस जो हैं कॉमन लॉ की वो मोस्ट यूज़फुल और लाइकली रेमेडी है जो कोर्ट्स देते हैं। कोर्ट उसी रेमेडी को प्रेफर भी करते हैं। ठीक है, और यहाँ पे केसेस ऐसे भी हैं जहाँ पे ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वगैरह के ऊपर लोग इक्विटेबल Remedies मांगते हैं, लेकिन जजेस जो है वो डैमेजेस ही प्रोवाइड करते हैं, इक्विटेबल Remedies नहीं देते क्योंकि वो एडिक्वेट होते हैं। ठीक हो गया। और सिर्फ उन चंद केसेस में जहाँ डैमेजेस इनएडिक्वेट हो वहाँ इक्विटेबल Remedies दी जाती है, क्योंकि ऑब्वियसली ये बात भी सच है कि money can not compensate everything. उसके बाद जो बात है वो ये है कि इन कुछ सिचुएशंस ऐसे होते हैं कि जहाँ मनी कंपनसेट नहीं कर सकती वहाँ पर इक्विटी आती है। इक्विटी आके उसके अंदर फेयरनेस और जस्टिस देती है, आपको फर्दर दूसरी तरह की रेमेडीज़ प्रोवाइड करती है। ठीक, और इक्विटी एक पैरेलल सिस्टम है कॉमन लॉ का है। इक्विटी अलग से कोई लॉ नहीं है, इक्विटी कॉमन लॉ के साथ चलता है, उसको सिर्फ फ्लेक्सिबल बनाता है। ठीक है, तो आप ये ना समझे कि इक्विटी इक्विटी को अलग लॉ है और कॉमन लॉ को अलग लॉ है। Equity runs parallel with the common law. Common law is the main law और इक्विटी उसको सिर्फ ऐड टू करती है और उसको फेयर करती है, उसको जस्ट बनाती है। ठीक हो गया। और इक्विटी दुनिया को बाइंड नहीं करती किसी पे, और ये राइट भी नहीं है आपका। आप जाके कोर्ट में इक्विटी को एज अ राइट नहीं मांग सकते। कंपनसेशन आपका राइट है, इक्विटी आपका राइट नहीं है, ये हमेशा इस ज़हन में रखिएगा। इसलिए कोर्ट्स की डिस्क्रेशन है कि वो देते हैं कि नहीं देते, क्योंकि आपका हक नहीं है वो। कंपनसेशन आपका हक है, डैमेजेस आपका हक होता है अगर आपके साथ कोई ज़्यादती हुई है, आपका कोई नुकसान हुआ है किसी की ब्रीच की वजह से। ठीक हो गया। और यूजुअली ये क्लेमेंट के ऊपर होता है कि वो डेमोन्स्ट्रेट करेगा कि क्यों डैमेजेस इनसफिशिएंट हैं, इनएडिक्वेट है और क्यों उसको इक्विटेबल रेमेडी मिलनी चाहिए। ये सारे का सारा बर्डन क्लेमेंट पे है जो क्लेम कर रहा है। ठीक हो गया। और कोर्ट्स फिर देखते हैं अपनी डिस्क्रेशन यूज़ करके कि हाँ इक्विटेबल रेमेडी देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए। इसके साथ ही हमारा Equitable Remedies का चैप्टर, रेमेडीज़ का यूनिट भी ख़त्म हो गया और Contract law का सिलेबस भी यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। Contract law के पिछले चैप्टर्स अगर आपने नहीं देखे हुए तो वो जाके देख लीजिए। और इसमें एक्सेप्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, consideration एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, कैपेसिटी से भी अक्सर सिनेरियो क्वेश्चन आ जाता है। फिर टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जो कंट्रोल ऑफ एग्जाम्पशन क्लॉज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, सी आर ए इंपॉर्टेंट है और रेमेडीज़ तो खैर इंपॉर्टेंट हैं ही हैं बहुत ज़्यादा। बाकी फर्दर नीचे मेरा Instagram का हैंडल दिया हुआ है, अगर आपने मुझसे कुछ पूछना हो तो you can reach me out on Instagram, you can follow me on Instagram. अगर वीडियो अभी तक देख रहे हो तो लाइक कर दो, नहीं की तो सब्सक्राइब कर दो। अब हम टॉर्ट का लेसन स्टार्ट करेंगे soon, very soon. See you in the next lecture, bye bye. अगर आपको ए लेवल्स के लेक्चर ढूंढने में मसला हो रहा है तो आप सिंपली मेरे चैनल पे जाएं, उसकी प्लेलिस्ट में जाएं, प्लेलिस्ट में law with ali की प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसको ओपन करें तो सारे लेक्चर्स आपको वहाँ मिल जाएंगे।